दोस्तों, नौकरियों और Promotion में आरक्षण देने के लिए बाध्य नहीं है राज्य सरकारें। जी हाँ दोस्तों, Supreme Court का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण फैसला, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि Supreme Court ऑफ इंडिया की तरफ से 7 फरवरी 2020 को दिया गया एक बेहद महत्वपूर्ण Judgement है और आज इसी के बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। वीडियो पूरा देखें और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को Like करें। और दोस्तों, यदि आप भी Supreme Court की तरफ से दिए गए इस Judgement के समर्थन में हैं या फिर इसका स्वागत करते हैं या फिर आप इसका समर्थन नहीं करते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपका कमेंट जरूर लिखें। और ऐसी ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि Supreme Court की तरफ से दिया गया एक बेहद महत्वपूर्ण Judgement है। दोस्तों, यदि इस Judgement के हर एक पैरे के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए इस Judgement की जो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं वही आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। यदि किसी हमारे दोस्त को इस Judgement का कॉपी चाहिए तो वो हमें Email कर सकते हैं या फिर हमें WhatsApp कर सकते हैं, जो कि हमारा नंबर आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो आइए अब चर्चा कर लेते हैं Supreme Court की तरफ से दिए गए इस Judgement के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर Supreme Court ने शुक्रवार को दिए गए अपने एक बेहद महत्वपूर्ण फैसले में इस बात का जिक्र किया है कि सरकारी नौकरियों में पदोन्नति के लिए कोटा और आरक्षण कोई मौलिक अधिकार नहीं है। शीर्ष अदालत ने कहा कि राज्यों को कोटा प्रदान करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है और राज्यों को सार्वजनिक सेवा में कुछ समुदायों के प्रतिनिधित्व में असंतुलन दिखाए बिना ऐसे प्रावधान करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। लेकिन यदि किसी भी समुदाय के जो लोग हैं वो उनके अनुपात में नहीं है, यानी कि उनकी संख्या कम है, तो यहाँ पर सरकार उन्हें उनके अनुपात के, उनकी जनसंख्या के हिसाब से आरक्षण का लाभ दे सकती है। लेकिन समुदाय के जो लोग हैं वो आरक्षण को अपने एक मौलिक अधिकार के रूप में क्लेम नहीं कर सकते। दोस्तों, Supreme Court का यह Judgement उत्तराखंड सरकार के लोक निर्माण विभाग में सहायक अभियंता पदों पर नियुक्ति में अनुसूचित जाति और जनजाति समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षण देने के संबंध में एक अपील दायर की गई थी और उस अपील के संबंध में ये फैसला यहाँ पर Supreme Court की तरफ से दिया गया है। और इसमें कहा गया है कि कोई मौलिक अधिकार नहीं है जो इस तरह के दावों के लिए अनुमति देता हो कि यहाँ पर जो एक कर्मचारी है वो खुद दावा करे कि ये मेरा मौलिक अधिकार है कि मुझे आरक्षण दिया जाए। तो इसी की वजह से यहाँ पर Supreme Court ने यह फैसला दिया है। और यहाँ पर जस्टिस एल नागेश्वर राव और जस्टिस हेमंत गुप्ता की बेंच ने 7 फरवरी को सुनाए अपने फैसले में कहा कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि राज्य सरकार आरक्षण देने के लिए बाध्य नहीं है। ऐसा कोई मौलिक अधिकार नहीं है जो किसी व्यक्ति को पदोन्नति में आरक्षण का दावा करने के लिए विरासत में मिला हो। अदालत द्वारा राज्य सरकार को आरक्षण दिए, आरक्षण प्रदान करने के लिए कोई दिशा निर्देश जारी नहीं किए जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर Supreme Court ने यह साफ मना नहीं किया है कि कर्मचारियों को आरक्षण नहीं दिया जा सकता, लेकिन ऐसा कोई मौलिक अधिकार नहीं है और ना ही Supreme Court यानी Supreme Court राज्य सरकारों को आरक्षण देने के लिए दिशा निर्देश जारी कर सकता है। लेकिन राज्य सरकारें चाहें तो कर्मचारियों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में उन्हें नौकरियों और प्रमोशन में आरक्षण दे सकती हैं, लेकिन नौकरियों और प्रमोशन में आरक्षण कर्मचारियों का एक संवैधानिक अधिकार यानी कि मौलिक अधिकार नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जानकारी आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ में इसको जरूर शेयर करें, जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसी लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।